ओम शांति ओम शांति आज 24 दिसंबर 2030 दिन रवी वार की अव्यक्त मुर्ली आईए अब सुनते हैं मीठे मीठे बाप दादा के मदूर महावा क्यों को पुराने संसकारों को खतम कर अपने निजी संसकार धारण करने वाले एवर रेडी बनो आज बाप दादा अपने चारों और से विश्व के बाप के लव में लवलीन और लकी बच्चों को देख रहे हैं हर एक बच्चे के भागे पर बाप को भी नाज है कि मेरे बच्चे वर्तमान समय इतने महान हैं जो सारे कल्प में चाहे देवता स्वरूप में चाहे धर्मनेताओं के स्वरूप में चाहे महात्माओं के स्वरूप में चाहे पदमपति आत्माओं के रूप में किसी का भी इतना भाग्य नहीं है जितना आप ब्रहमनों का भाग्य है तो अपने ऐसे स्रेष्ट भाग्ये को सदा स्मृती में रखते हो सदा यह अनहदद गीत मन में गाते रहते हो वह भाग्य विधाता, बाब वह और वह मुझ्च श्रेष्ट आतमा का भाग्य यह भाग्ये का गीत सदा उटोमेटिक बज़ता रहता है बाप बच्चों को देख देख सदा हर्शित होते हैं बच्चे भी हर्शित होते हैं लेकिन कभी कभी बीच में अपने भाग्य को इमर्ज करने के बजाए मर्ज कर देते हैं जब बाप देखते हैं कि बच्चों के अंदर अपने सो भागय का नशा निश्चय मर्ज हो जाता है तो क्या कहेंगे ड्रामा लेकिन बाप दादा सभी बच्चों को सदा ही भागय के स्मरती स्वरूप देखने चाहते हैं आप भी सभी चाहते ही हैं लेकिन बीच में आ जाता किसी से भी पूछो, तो सब बच्चे यही लक्ष रख करके चल रहे हैं, कि मुझे बाप समान बनना ही है, लक्ष बहुत अच्छा है, जब लक्ष शरेश्ट है, बहुत अच्छा है, फिर कभी इमर्ज रूप, कभी मर्ज रूप क्यों, कारण क्या, बाप दादा से इतने अच्छे-अच्छे वायदी भी करते हैं रुह रिहान भी करते हैं फिर भी लक्ष और लक्षण में अंतर क्यों तो बाप दादा ने रिजल्ट में देखा कि कारण क्या है वैसे तो आप सब जानते हैं नई बात नहीं है, फिर भी बाप दादा रिवाइज करते हैं, बाप दादा ने देखा तीन बाते हैं, एक है सोचना, संकल्प करना, दूसरा है बोलना, वर्नन करना, और तीसरा है कर्म में, प्रैक्टिकल अनुभव में और चलन में लाना, कर्म में लाना, तो तीनों का समान balance कम है जब balance होता है तो निश्य और नशा इमर्ज होता है और जब balance कम है तो निश्य और नशा मर्ज हो जाता है result में देखा गया कि सोचने की गती बहुत अच्छी भी है और fast भी है बोलने में रफ्तार और नशा वह भी 75% ठीक है बोलने में मिजियोर्टी होशियार भी है लेकिन प्रैक्टिकल चलन में लाने में टोटल माक्स कम है तो दो बातों में ठीक है लेकिन तीसरी बात में बहुत कम है कारण जब संकल्प भी अच्छा है बोल भी बहुत सुंदर रूप में है फिर प्रैक्टिकल में कम क्यों होता है कारण क्या जानते हो हाँ या ना में बोलो जानते बहुत अच्छा है अगर किसी को भी कहेंगे इस टॉपिक पर भाशन करो ये क्लास कराओ तो कितना अच्छा क्लास करेंगे और बड़े निश्चे नशे फलक से भाशन भी करेंगे क्लास भी करेंगे कराते हैं बाप दादा सबके क्लासे सुनते हैं क्या क्या बोलते हैं मुस्कुराते रहते हैं वा वा बच्चे वा मूल बात है बाप दादा ने पहले भी सुनाया है ये रिवाइस कोर्स चल रहा है तो बाप कहते हैं कि कारण एक ही है ज्यादा भी नहीं है एक ही कारण है और बाप दादा समझते हैं कि कारण को निवारन करना मुश्किल भी नहीं है बहुत सहज है लेकिन सहज को मुश्किल बना देते हैं मुश्किल है नहीं बना देते हैं क्यों नशा मर्ज हो जाता है एक ही कारण है जो भी धारना की बातें सुनते हो करते भी हो चाहे शक्तियों के रूप में चाहे गुणों के रूप में धारना की बातें बहुत अच्छी अच्छी करते हो इतनी अच्छी करते हो जो सुनने वाले चाहे अग्यानी चाहे ग्यानी सुनकर बहुत अच्छा गन डालता है लेकिन शब्द स्माप्त होना अर्थात बाप समान समीप आना और बाप के समीप आना अर्थात समय को समीप लाना लेकिन अभी तक लेकिन शब्द कहना पड़ता है बाप को अच्छा नहीं लगता लेकिन कहना ही पड़ता है तो कारण क्या जो भी कहते हो धारन भी करते हो धारना के रूप से धारन करते हो और वह धारना किसी की थोड़ा समय किसी की जादा समय भी चलती है लेकिन धारना प्रैक्टिकल में सदा बढ़ती चले उसके लिए यही मुख्य बात है कि जैसे द्वापर से लेकर अंतिम जन्म तक जो भी आवगुण वाकम जूरियां हैं, उसकी धालना संसकार रूप में बन गई है, और संसकार बनने के कारण मेहनत नहीं करना पड़ता है, छोड़ना भी चाहते हैं, अच्छा नहीं लगता है, फिर भी कहते हैं, क्या करें, मेरा संसकार ऐसा है, आप बुरा नहीं मानन मेरा संसकार ऐसा है, संसकार बना कैसे, बनाया तभी तो बना ना, तो जब द्वापर से यह उल्टे संसकार बन गए, जिससे आप समय पर मजबूर भी होते हो, फिर भी कहते हो, क्या करें संसकार है, तो संसकार सहज, ना चाहते हुए भी प्रैक्टिकल में आ जाते हैं ना, किसी को क्रोध आ जाता है, थोड़े समय के बाद कहते हैं आप बुरा नहीं मानना, मेरा संसकार है, क्रोध को संसकार बनाया, अवगुन को संसकार बनाया और गुनों को संसकार क्यों नहीं बनाया, जैसे क्रोध अज्यानी की शक्ती है और ज्यान की शक्ती शांती है, सहग शक तीक रोध को बहुत अच्छी तरह से संसकार बना लिया है और यूज भी करते रहते हो फिर माफी भी लेते रहते हो माफ कर देना आगे से नहीं होगा और आगे और ज़्यादा होता है कारण क्योंकि संसकार बना दिया है तो बाप दादा एक ही बात बच्चों को बार-बार सुनाते हैं कि अभी हर गुण को हर ज्यान की बात को संसकार रूप में बनाओ ब्रामन आत्मा के निजी संसकार कौन से हैं क्रोध या सेहन शक्ती कौन सा है सेहन शक्ती शांति की शक्ती यह है ना तो अब गुणों को तो ऐसे हर गुण को अंदर कूट कूट कर संसकार बनाओ, मेरा निजी संसकार कौन सा है, ये सदा याद रखो, वे तो रावन की जायदात संसकार बना दिया, पराय माल को अपना बना लिया, अब बाप के खजाने को अपना बनाओ, रावन की चीज को संभाल कर रखा है और बाप की चीज को गुम कर देते हो, क्यों, रावन से प्यार है, रावन अच्छा लगता है या बाप अच्छा लगता है, कहेंगे तो सभी, बाप अच्छा लगता है, यही मन से कह रहे है न, लेकिन जो अच्छा लगता है, उसकी बात निष्चे की स्याही से दिल में समाजाती है जब कोई रावन के से थे और फिर भी कहते रहते हैं बाबा, आप से मेरा बहुत प्यार है बहुत प्यार है बाब पुUCKते कितना प्यार है तो कहते हैं, आकाश य走了 बाब सुनकर के खुश भी होते हैं कि कितने भूले बच्चे हैं फिर भी वाप कहते हैं बाप का सभी बच्चों से वाइदा है कि दिल से अगर एक बार भी मेरा बाबा बोल दिया फिर भले बीच बीच में भूल जाते हो लेकिन एक बार भी दिल से बोला मेरा बाबा तो बाप भी कहते हैं भी हो जैसे भी हो मेरे ही हो ले तो जाना ही है सिर्फ बाप चाहते कि बराती बन कर नहीं चलना सजनी बन कर चलना सुनकर के तो सभी बहुत खुश हो रहे है अपने उपर हसी भी आ रही है अभी सुनने के समय अपने उपर हसते हो न अपने उपर हसी आती है और जब जोश करत हो तब लाल पीले हो जाते हो लेकिन बापने रिजल्ट में देखा कि बच्चों में एक विशेशता बहुत अच्छी है कौनसी पवित्रता में रहना इसके लिए कितना भी सेहन करना पड़ा है कितना भी ओपोजिशन करने वाले सामने आई हैं लेकिन इस बात में 75% अच्छे हैं कोई कोई गसिया अर्थात गपोड़ा भी लगाते हैं लेकिन फिर भी 75% ने इस बात में पास होकर दिखलाया है अब उसके बाद दूसरा सब्जेक्ट कौन सा आता है क्रोध देह भान तो टोटल है ही लेकिन देखा गया है कि क्रोध की सब्जेक्ट में बहुत कम पास ह हैं ऐसे समझते हैं कि शायद क्रोध कोई विकार नहीं है ये शस्त्र है विकार नहीं है लेकिन क्रोध ग्यानी तो आत्मा के लिए महाशत्रु है क्रोध अनिक आत्माओं के संबंद संपर्क में आने से प्रसिद्ध हो जाता है और क्रोध को देख करके बाप के नाम की एक तो महान रूप आप अच्छी तरह से जानते हो, दिखाई देता है यह क्रोध कर रहा है। दूसरा क्रोध का सुक्ष्म स्वरूप अंदर में एर्षय, द्वेश, घ्रणा होती है। इस स्वरूप में जोर से बोलना या बाहर से कोई रूप नहीं दिखाई देता है। लेकिन जैसे बाहर क्रोध होता है, तो क्रोध अगनी रूप है न? वे अंदर खुद भी जलता रहता है और दूसरे को भी जलाता है। ऐसे इर्षय, द्वेश, घ्रणा यह जिसमे हैं वे इस अगनी में अंदर ही अंदर जलता रहता है। बाहर से लाल पीला नहीं होता, लाल पीला फिर भी ठीक है लेकिन वे काला होता है। तीसरा क्रोध की चतुराई का रूप भी है। वे क्या है? कहने में समझने में ऐसे समझते हैं, वे कहते हैं कि कहां कहां सीरिस होना ही पड़ता है, कहां कहां लो उठाना ही पड़ता है, कल्यान के लिए। अभी कल्यान है या नहीं, वे अपने से पूछो, बाप दादा ने किसी को भी अपने हाथ में लो अर्थात कानून उठाने की चुट्टी नहीं दिये, क्या कोई मुरली में कहा है कि भले लो उठाओ क्रोध नहीं करो, लो उठाने वाले के अंदर का रूप वही क्रोध का अं निमित हैं, तो बाप द्वारा बनाए हुए लो को रिवाइज करना पड़ता है, निमित बनने वालों को इतनी चुट्टी है, सब को नहीं, आज बाप दादा थोड़ा ओफिशल शिक्षा दे रहे हैं, प्यार से उठाना क्योंकि बाप दादा बच्चों के लिखे हुए, किये हुए वाइदे देखकर, सुनकर, मुस्कुराते रहते हैं, अभी बाप दादा ने जो सुनाया कि हर गुण को निजी संसकार बनाओ, अंडरलाइन किया, तो अभी से यह कहना कि शांत स्वरूप में रहना, सहन शील बनना, यह तो मेरा संसकार बन गया है, फिर बाप द दादा के आगे इन 5-6 मास में दिखाना, इसलिए आज रिजल्ट सुना रहे हैं, क्रोध की रिपोर्ट बहुत आती है, छोटा बड़ा भिन भिन रूप से क्रोध करते हैं, अभी बाप दादा ज्यादा नहीं खोलते हैं, लेकिन कहानियां बहुत मज़े की हैं, इसलिए आ आप दादा अभी यह बार-बार सुनने नहीं चाहते, फिर भी रहम पड़ता है, तो सुन लेते हैं, तो अब से यह नहीं कहना कि बाबा वाइदा तो किया, लेकिन फिर फिर आ गया, क्या करें, चाहते नहीं है, आ जाता है, आप ही माया को समझा दो, क्रोध को समझा दो, तो यह पुरशार्थ भी बाप करें, और प्रालब्द बच्चे लेंगे, यह भी महनत बाप करें, तो ऐसा वाइदा नहीं करना, जो फिर पांच मास के बाद रिजल्ट देखें, भले आप बताओ, नहीं बताओ, बाप के पास तो पहुँचती है, ऐसी रिजल्ट नहो, क् बाबा चोटी मोटी बाते हम पार कर लेते हैं, यह बात ही बड़ी थी ना, अभी दोश किस पर रखा, बात पर, और बात क्या करती है, आई और गई, पांच हजार वर्ष के बाद फिर बात आईगी, जो पांच हजार वर्ष के बाद बात आनी है, उस पर दोश रख देते ह ऐसे नहीं करना, क्या करूँ, यह संकल्प में भी नहीं लाना, बाप दादा क्रोध के लिए क्यों विशेश कह रहा है, क्योंकि अगर क्रोध को आपने विदाई दे दी, तो इसमें लोब इच्छा सबा चाता, लोब सिर्फ पैसे और खाने का नहीं होता है, बिन-बिन प्रक हो जाएगा, अभी माना आता है न, मैं बड़ा, मैं समझदार, मैं जानता हूँ, यह क्या अपने को समझते हैं, तब क्रोध आता है, तो अभी मान और लोब यह भी साथ साथ विदाई ले लेंगे, इसलिए बाप दादा, विशेश लोब के लिए, ना कह करके, क्रोध को अ अभी थोड़ी सी मुबारक देते हैं, बहुत नहीं, और जब फिर से रिजल्ट देखेंगे, फिर वतन के देवताईं भी, स्वर्ग के देवताईं भी आपके उपर वह वह के पुश्प गिराएंगे, आज से हर एक अपने में देखे, दूसरे का नहीं देखना, दूसरे क आप इतना भी फोर्स देकर कहते हैं कि अगर कोई विरला महारती भी कोई ऐसी कमजोरी करे, तो भी देखने के लिए और सुनने के लिए मन को अंतर मुखी बनाना, हसी की बात सुनाएं, बाप दादा आज थोड़ा स्पष्ट सुना रहे हैं, बुरा तो नहीं लगता है, अ हम देखते हैं और कमजोरी को बहुत गहराई से देखते हैं और फोलो करते हैं, एक दो से वर्नन भी करते हैं कि क्या है, सब को देख लिया है, महारती भी करते हैं, हम तो यहीं पीछे, अभी महारती जब बदलेंगे ना, तो हम बदल जाएंगे, लेकिन महारतीयों की तपस तो हम बदलेंगे तो दोखा खालेंगे इसलिए मन को अंतरमुखी बनाओ समझा यह भी बापतादा बहुत सुनते हैं देख लिया हमारे भी तो आंके हैना हमारे भी तो कान है देख लिया देख लिया मारतियों का फाउंडेशन निश्चे अटूट अचल है उसकी दुआए एक्स्ट्रा मारतियों को मिलती है इसलिए कभी भी मन की आँख को इस बात के लिए नहीं खोलना बंद रखो सुनने के बजाए मन को अंतर मुखी रखो समझा चारों और के सर्व बाप दादा के लवलीन आत्माएं सर्व बाप के सेवाधारी आत्माएं सर्व सहज पुर्शार्थ को अपनाने वाली श्रिष्ट आत्माएं सदा बाप समान बनने के लक्ष और लक्षन को समान बनाने वाली बाप के समीप आत्माओं को बाप दादा का बहुत बहुत याद प्यार और नमस्ते रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा को याद प्यार गुड मॉरिंग और नमस्ते वर्धान सबको अमर ग्यान दे अकाले मृत्यू के भई से छुडाने वाले शक्ती शाली सेवा धारी भग अब आप दादा के वर्दान को विस्तार में समझेंगे दुनिया में आजकल अकाले मृत्यू का ही डर है डर से खा भी रहे हैं, चल भी रहे हैं, सो भी रहे हैं ऐसी आत्माओं को खुशी की बात सुना कर भाय से छुडाओ उन्हें खुश खबरी सुनाओ कि हम आपको 21 जन्मों के लिए अकाले मृत्यू से बचा सकते हैं हर आत्मा को अमर ज्यान दे, अमर बनाओ, जिससे वे जन्म जन्म के लिए अकाले मृत्यू से बच जाए ऐसे अपने शान्ती और सुख के वाईवरेशन से लोगों को सुख चैन की अनुभूती कराने वाले शक्तिशाली सेवाधारी बनो स्लोगन याद और सेवा का बैलन्स रखने से ही सर्व की दुआएं मिलती हैं औम शान्ति ओम्शंटी